मैं रिसर्च भी करता हूँ, डेटास पे भी काम करता हूँ अब मुझे बताइए ना फिछली बार हम लोग मातर तीन दल थे भारतिय जंता पार्टी थी, जंता दल युनाइटेट थी, लोग जंशक्ती पार्टी थी हम तीन दलों ने मिलकर 40 में से 49 सीटे हम लोगों ने जीतने का काम किया आज की तारीक में दो ऐसे दल, जो तब हम लोग के साथ नहीं थे वो भी अब हम लोग को मजबूती देने का काम कर रहा है जिसमें आदनिय जीतानामाजी जी हैं, जिनकी लोग सबापे मैं यहां पे खड़ा हूँ जिनके लिए मैं प्रचार करने यहां पर आया हूँ, आदनिय जीतानामाजी जी हैं, राष्टे लोग मोर्चा के राष्टी अद्यक्ष उपेंद्र कुश्वा जी हैं, तो ऐसे में 19 से जादा हमारी ताकत बढ़ी है किशन गंज की जो एक सीड हम लोगी रह गई थी, इस बार वो भी जीतेंगे और 40 की 40 सीटों का एक महत्तवपून योगदान देश वर की 400 प्लस सीटों में रहेगा जो हमारे प्रधान मंत्री जी को तीसरी बार प्रधान मंत्री बनाएगा आज प्रधान मंत्री जी की वज़ा से ही देश ही नहीं दुनिया में अगर भारत का मान सम्मान है, भारतियों का रुतबा अगर बढ़ा है तो ये प्रधान मंत्री जी की देन है आज प्रधान मंत्री जी की वज़ा से ही महिलाओं का सम्मान सुरक्षित हुआ है सौचाले बनाकर उनके स्वास की चिल्टा की गई है उज्वला योशना देकर जितने भी बुजर्ग हैं उनको आर्थिक कटनाई ना हो स्वासलाब लेने में आयूशमान योशना के माध्यम से हो उनका भी ध्यान रखा गया है ये वही सरकार है जो पिछले दस सालों में अपने द्वारा किये गए कारियों के बारे में जानी जाती है इंफ्रास्रक्शल डेवलपमेंट के बारे में जानी जाती है रेलवे कनेक्टिविटी को लेकर जानी जाती है वंदे भारत योशना के बारे में जानी जाती है देश क प्रज ry ci की अर्थ व्यवस्ता के बारे में जाना जाती । इससे पहले हमेंसे कोई नी जानता था कि कौन से पायदान पर भारत की अर्थ व्यवस्ता है पिछले 10 icon • 5 と सालों um and पांचными और अगले 5 सान में पांच साल नह नमबर पर लेगा जाने। प्र ठीस बहुत पहले नहीं भी जाए। यूपिय की सरकार को ही अगर हम लोग देखें तो 2004 से थी। किस के लिए जानी जाती थी। तूजी के लिए, कोलगेट के लिए, तमाम तरीके के घोटालों के लिए। आज इस सरकार में कम से कम घोटाला नहीं है। इस सरकार में कम से कम कहीं द इंकाना ये वही लोग हैं जिनोंने समय समय पर रहकर देश को बिहार को पिछरा बनाई रखने में महतोपून योगदान दिया ये वही लोग हैं जिनोंने देश में आपातकाल लगाने का भी काम किया ये वो ही लोग हैं जिनके रहते हुए देश में बड़े से बड़े दंगे हुए आतंकी तक हमारे घरों के अंदर घुसकर हमारे लोगों को मारने में कामियाब रहे तो ऐसे में एक ऐसा प्रधान मंत्री जो सीमाओं को भी सुरक्षित रखता है जेश वासियों को भी सुरक्षित रखता है उनके खिलाफ कहने के लिए आपके पास कुछ नहीं होता तब आप ये सारी बाते करते हैं